सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बेटा जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज हम Evs के chapter नंबर 16 को रिवाइज़ करेंगे, उसके bookwork को रिवाइज़ करेंगे थ्रू वर्कशीट, वर्कशीट के ज़रिए से। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, सबसे पहले तो आप अपनी कॉपीज़ ओपन कर लें। आपको काम बहुत ही ज़्यादा सफाई से करना है, प्लीज़ गंदी हैंड राइटिंग में काम मत कीजिएगा, अच्छी अच्छी हैंड राइटिंग में काम करके लेकर आइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 है, name the group of these animals. आपको नीचे कुछ एनिमल्स के नाम दिए गए हैं, उनके ग्रुप्स के नाम जो हैं वो आपको लिखने हैं। तो फर्स्ट है हमारा काउज। जो काउ होती है उसके ग्रुप का ना, नाम क्या होता है? गाय के ग्रुप का नाम यानी कि गाय के झुंड का नाम क्या होता है? तो गाय के झुंड को क्या कहते हैं? गाय के झुंड को कहते हैं herd, H E R D, herd. गाय के झुंड को क्या कहते हैं? काउज के ग्रुप को कहते हैं हर्ड। सेकंड है हमारा लॉयंस। सेकंड है हमारा लायंस। लायंस के ग्रुप को क्या कहते हैं? जो शेरों का झुंड होता है उसे कहते हैं pride, P R I D E, pride. तो लायंस के ग्रुप को कहते हैं प्राइड। अब है हमारा थर्ड डियर। डियर के ग्रुप्स को क्या कहते हैं? डियर के ग्रुप्स को भी हर्ड कहते हैं, यानी जो हिरन का झुंड होता है उसको क्या कहते हैं? Herd, H E R D, herd. गाय के झुंड को और डियर के झुंड को दोनों को क्या कहते हैं? हर्ड कहते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा डॉग्स। डॉग्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? डॉग्स के ग्रुप्स को कहते हैं packs, P A C K S, packs. जो कुत्तों का जो समूह होता है, उनका जो झुंड होता है उसको क्या कहते हैं? उसे कहते हैं पैक्स। नेक्स्ट है हमारा बीज। बीज के ग्रुप्स को क्या कहते हैं? बीज के ग्रुप्स को कहते हैं drones, D R O N E S, drones. जो मक्खियों का जो, अ, झुंड होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ड्रोन्स। नेक्स्ट है हमारा सिक्स्थ आंट्स। आंट्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? आंट्स के ग्रुप को कहते हैं colonies, C O L O N I E S, colonies. आ, बेटे प्लीज़ स्पेलिंग का खास ख्याल रखिएगा, स्पेलिंग आपको बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं करनी है, बहुत स्पेलिंग मिस्टेक करते हैं आप, और अपना काम अच्छी हैंड राइटिंग में करिएगा। सेवन्थ है हमारा शीप। शीप के ग्रुप को क्या कहते हैं? शीप के ग्रुप को कहते हैं flock, F L O C K, flock. जो हमारा भेड़ों का झुंड होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं flock, flock of sheep. Next है हमारा बर्ड्स। बर्ड्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? बर्ड्स के ग्रुप को कहते हैं fleet, F L double E T, fleet.
पक्षियों के ग्रुप को हम फ्लीट कहते हैं, अ फ्लीट ऑफ बर्ड्स। अब नेक्स्ट है हमारा question number two, write yes और नो। नीचे हमें कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, अगर वो स्टेटमेंट हमारी सही है तो हमें येस लिखना है और अगर वो स्टेटमेंट हमारी गलत है तो हमें क्या लिखना है, हमें नो लिखना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है हमारी, the leader fights the enemy to protect the group. जो किसी भी ग्रुप का लीडर होता है, किसी भी समूह का जो सरदार होता है या जो लीडर, जो नेता होता है, वो क्या वो अपने ग्रुप को बचाता है दुश्मनों से? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर आएगा हमारा यस, जी हाँ। जो लीडर होता है वही सबसे पहले क्या करता है, फाइट करता है और दुश्मनों से अपने ग्रुप को बचाता है। अब नेक्स्ट है हमारा question number two, the youngest female elephant is the leader of the herd. जो हमारी यंगेस्ट छोटी फीमेल एलिफेंट होती है, क्या वो लीडर होती है अपने ग्रुप की? तो ये वाली जो स्टेटमेंट है वो हमारी क्या है, ये हमारी स्टेटमेंट गलत है, तो इसलिए हम क्या लिखेंगे, एन ओ नो। लीडर कौन होता है, ग्रुप का सरदार कौन होता है, जो एल्डर होता है, जो सबसे बड़ा होता है वो होता है लीडर। तो इसमें क्या दिया गया है इस स्टेटमेंट में हमारा कि यंगेस्ट फीमेल एलिफेंट, तो इसलिए ये हमारा क्या है, गलत है स्टेटमेंट, इसलिए हमने यहाँ पर नो लिखा है। नेक्स्ट है हमारा third question, a group of fish is called a school. जो मछलियों का जो ग्रुप होता है क्या उसको स्कूल कहते हैं? यस, ये वाली स्टेटमेंट हमारी क्या है, सही है, राइट है, तो इसलिए हम क्या लिखेंगे, yes, Y E S, yes. जो फिश का ग्रुप होता है उसको स्कूल कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा fourth, hedgehog is friendly animal. जो हमारा हेजहॉग होता है क्या वो फ्रेंडली, फ्रेंडली एनिमल होता है? हेजहॉग कहते हैं कांटेदार चूहे को, तो क्या वो फ्रेंडली एनिमल होता है? अगर आप उसके पास जाएंगे, उसको टच करेंगे तो क्या वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा? ये स्टेटमेंट हमारी क्या है, ये हमारी गलत स्टेटमेंट। फ्रेंडली नहीं होता है हेजहॉग, अगर आप उसको पकड़ेंगे या उसके पास जाएंगे तो वो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, तो इसलिए हेजहॉग हमारा फ्रेंडली एनिमल नहीं होता है, इसलिए ये स्टेटमेंट हमारी क्या है, रॉन्ग है, तो यहाँ हम नो लिखेंगे, N O no. Next question है हमारा question number five, remoras are small fish. जो रेमोराज होती है वो हमारी एक तरीके की छोटी मछली होती है, which ride on top of turtles और shark for protection and access of food. तो वो क्या करती हैं, वो खुद को बचाने के लिए किसी भी टर्टल के, यानी जो कछुआ होता है उसके, या शार्क के क्या करती हैं, उनकी पीठ पर सवार हो जाती हैं। तो क्या ये स्टेटमेंट हमारी सही है? यस, ये स्टेटमेंट हमारी सही है, क्योंकि जो रेमोराज होती है वो हमारी स्मॉल फिश होती हैं और वो खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए शार्क के या टर्टल के ऊपर क्या होती हैं, सवार हो जाती हैं खुद को बचाने के लिए।
नेक्स्ट है हमारा question number six, Egyptian plover is bravest animal of all. इस chapter में हमने जितने भी एनिमल्स के बारे में पढ़ा है, क्या उन सब में हमारा जो इजिप्शियन प्लावर होता है वो सबसे ज़्यादा बहादुर एनिमल होता है? तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या है? सही है, येस। तो इसलिए हम येस लिखेंगे, वाई ई एस, येस। अब है हमारा next question, last question, question number seven, birds have external ears. जो हमारी बर्ड्स होती हैं, क्या उनके जो कान होते हैं वो हमारी तरह बाहर होते हैं? आपने कभी बर्ड्स के कानों को देखा है? उनके हमारी तरह होते हैं कान? नहीं, ये स्टेटमेंट क्या है? ये स्टेटमेंट गलत है। उनके कान हमारी तरह नहीं होते हैं, हम इंसानों की तरह। उनके कानों की जगह क्या होता है? सुराख होता है, छेद होता है, होल होता है। उनके, उनके पास इंटरनल ईयर्स होते हैं, एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते हैं। तो इसी के साथ हमारे Evs के chapter नंबर 16 के bookwork की Revision यहाँ कंप्लीट होती है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। अ, काम आपको बहुत ही सफाई से करना है, अपनी हैंडराइटिंग अच्छे से लिखनी है। अ, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।